नमस्ते, हमेशा कुष्णरोब बिटिया, हायरविद फेकल्टी, अस्टांग रदे, सेशन टू, जोती बिद्या पीट, वुमेंस उनिविस्टी, जैपूर, डौक्टर सुशील कुमार सर्मा मौलिक शिद्धान्त में, तंत्र युक्तियों में, 24 वी तंत्र युक्ति, संसे, संसे क्या है, हाचयर चक्रपणी कहते हैं, संसियो नाम, विशेश आकांक्षा, निर्धारितो, उभय विज्ञान विशेगानम अर्थात, विशेश आकांक्षा, हिच्छा से, एनिधारित, उभय विशे, पक्षियम उपक्ष का ज्यान संसे है, उधरन, कतिपय आचारी मातापिता का जन्म, मातापिता को जन्म का कारण मानते हैं, कुछ सुभाव को, कुछ परनिर्वान को, और अनिलोग यद्रिच्छ को जन्म का कारण मानते हैं, इत्यादी से कहा गया विशेश आ निर्धारित होने से संसे है, आचारी सुसुत का कहते हैं, अर्थात, दो प्रकार की असमान विशेश की कारण का वरन करना संसे है, उधरन, तर रधे मर्म, पर आगात लगने से प्रान नास होता है, तदा, प् भी प्रान का नास नहीं होता है अब है अगला आतिता वेक्षन इसके परियाय में हैं आतिता वेक्षन चरक कहते हैं आतितो वेक्षन आचारी अंदत कहते हैं और आतिक्रांता वेक्षन आचारी सुष्रूत कहते हैं लक्षन क्या है आचारी चरकों साथ आतिता वेक्षन नाम यद ती मवे चोत्रे यथा अर्थाद प्रस्तुत विशे के विवरण में पूर्वक्त विचन का निर्देश करना ही अतितो विख्षन है हर्थाद यह कुटी उसी प्रकार की कुटी में सेयन ज्वर का संस्मन करता है यहाँ पर स्वाध्याय में कही गई कुटी आदी के अतित को देखा जाता है हाचारि सुषू क्या करते हैं जो बात पहले कही गई है उसी बात को पुनेश्वन करना हति क्रांतान विख्षन है उधान के लिए चिकित साथान में किसी विषए के लिए कहा जाता है कि उसे सुत्रिस्थान में कह दिया गया है यह दरिश्टर भी है मतलब पहले कही गई बात को पुने उसका करना ही ये क्या है द्रस्टानत कहा गया है अब है अनागत विक्षन अनागत विक्षन किसे कहते हैं उसके बारे में बताया गया है अनागत विक्षन नाम यद अनागतम विधी प्रमानी करत्य त्या अर्थ साधनम यथा अथ्वा तिक्त सर्पिस है इत्य धनागता विक्षन नोचते अर्थात जो अनागत विधी को प्रमानी करत करके अर्थ की सिद्धी की जाती है वह अनागत विक्षन है अर्थात जो विशे अभी तक कहा नहीं गया है आगे कहा जाएगा यह प्रियोग का उलेक करना ही अनागत विख्षन है उधारण तिक्त सर्पिस है जित्यादी अर्थात किसी अनागत अर्थात भविशे का किसी कार्य सिद्धी प्रिक्रण में वर्ण करना अनागत विख्षन कहलाता है कि इस विशे का विश्थार से बलन चिक्त स्थान में किया जाएगा यही क्या है अनागत विख्षन कहलाता है यही है अनागत विख्षन कहलाता है